हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के साथ बिहार की एक स्पेशल सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो सिर्फ 20 मिनट के अंदर बन के तैयार हो जाता है और बहुत ही चटपटी और बहुत ही टेस्टी ये सब्जी बनती है। तो जैसा आप लोगों ने देख ही लिया है कि ये sem ki sabji है और sem ki sabji जो है बिहार में बिल्कुल अलग तरीके से बनाई जाती है। तो आज मैं वही तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम सेम ले लिया है। सेम को अच्छे से धो लेंगे और इसको किनारे से ना इस तरह से कट करके हमें एक धागा जैसा निकलेगा, उसे हमें निकाल लेना ज़रूरी है। सबसे पहले तो हमें यही करना है कि सेम के सारे धागे जो होते हैं ना दोनों किनारे से इस तरह से हमें चाकू से पकड़ के उसे खींच देना है। अब खींचने के बाद ना हम इसे क्या करेंगे कि अब इसे टुकड़ों में काटेंगे। तो हमें इसे ज़्यादा बड़ा भी नहीं काटना है, बिल्कुल छोटा भी नहीं काटना है, बस हमें आधा इंच से थोड़ा सा बड़ा इसे कट कर लेना है। तो इसी तरह से सारे सेम को ना हम पहले कट करके रख लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप सभी को ये रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ सपोर्ट कर देना। तो ये देखिए हमारी सेम जो है बहुत अच्छे तरह से कट के तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज का आलू लिया, उसे अच्छे से छील के और 2-3 पानी से मैंने उसे वॉश कर लिया है। अब हम आलू को दो हिस्से करेंगे और हर एक हिस्से में 3 कट मैंने सेंटर में लगा दिया है, जिससे कि इस तरह से लंबा लंबा हमारा आलू निकले। तो ये ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो इस तरह से हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के आलू को काट लिया है। अगर बड़ा साइज़ का आलू नहीं है तो आप दो मीडियम साइज़ का आलू ले लीजिए। अब ये सब्जी जो है सरसों तेल में बनती है, तो हमने एक लोहे की कढ़ाई ले ली है और इसमें हम 2 बड़ी चम्मच सरसों का तेल डाल के उसे अच्छा सा गर्म कर लेंगे। जब तेल हमारा अच्छा सा गर्म हो जाएगा तो जो हमने आलू को काट के रखा है पहले हम उसे पकाएंगे। तो आलू को हम एक बार अच्छे से चला लेंगे और आंच जो है यहाँ पे हमें लो टू मीडियम रखना है, बिल्कुल हमें धीमी आंच नहीं रखनी है, लो टू मीडियम रखना है। और इसमें हम चलाते हुए इसे अच्छे से आलू को पकाएंगे। तो आलू को हमें लगभग 90% ज़रूर पकाना है। मेरा आलू जो है अच्छे से पक चुका है। तो जब आलू हमारा अच्छे से पक जाएगा तो जो हमने सेम फली को काट के रखा है अब उसे डालेंगे और उसे भी हम 3 से 4 मिनट के लिए और पका लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारी सेम भी जो है बहुत अच्छे से पक जाएगी। आंच जो है हमें लो टू मीडियम ही रखना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी कलर आलू और सेम दोनों पे आ गया है। तो अब इसे हम साइड कर लेंगे। इसमें जो तेल है हमने डाला है इसी तेल में हम सब्जी भी बना लेंगे। अब हमें एक्स्ट्रा तेल की भी ज़रूरत नहीं है। तो जो हमने यहाँ पे सब्जी को पकाया इसमें तेल ज़्यादा नहीं लगता है। मैं आपको दिखा रही हूँ कितना सारा तेल बच गया है। तो हम जो है आलू और सेम को पहले निकाल करके एक प्लेट में साइड कर लेंगे। ये देखिए हमारे पास इतना सारा अभी तेल बचा हुआ और इसी तेल में हम सब्जी बना भी लेंगे। तो तेल एक्चुअली हमारा गर्म ही है, तो इसमें हम आधी छोटी चम्मच अब सरसों का दाना डाल देंगे।
जैसे ही हमारा सरसों का दाना चटकने लगेगा, एक बड़ी चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन, एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक और एक बड़े साइज़ के प्याज जो हमने बारीक काट के रख लिया था उसे डालेंगे। और इन सभी को हम अच्छे से धीमी आंच पर भून लेंगे तीन से चार मिनट के लिए, या फिर हम इसे तब तक भून लेंगे जब तक कि हमारा प्याज जो है हल्का सा ब्राउन कलर नहीं हो जाता है। जब प्याज हमारा हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तो इसमें एक हम टमाटर का पेस्ट डालेंगे। यहाँ पे मैंने जो है एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है और उसे कद्दूकस कर लिया है। टमाटर के साथ ही इसमें हम सूखी मसाले भी डालेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम डेढ़ छोटी चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे। फ्रेंड्स, ये थोड़ी सी चटपटी बनती है तो यहाँ पे आप मिर्ची पाउडर जो है अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। आधी छोटी चम्मच मैंने हल्दी का पाउडर डाला है, नमक स्वाद के अनुसार। मिर्ची पाउडर मैंने थोड़ा सा तीखा करने के लिए ज़्यादा डाला है, आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। और आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पे कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल देंगे, जिससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब इसे हम चलाते हुए अच्छे से मसालों को भूनेंगे। बीच बीच में हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी भी ऐड कर देंगे, जिससे कि हमारा मसाला जो है नहीं जले और बहुत भी अच्छे से हमारा मसाला भून के तैयार हो जाए। तो हम इस तरह से इसे ढक ढक के इसे मसालों को अच्छे से पका लेंगे। मसाले हमारे जितने अच्छे पकेंगे ना, उतनी ही अच्छी हमारी सब्ज़ी भी बनके तैयार होती है। तो ये देखिए मसालों को भूनने में मुझे ना पाँच से छः मिनट का टाइम लगा है और मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी भून के तैयार हो गई है। अब इसमें हम क्या करेंगे कि दो बड़ी चम्मच दही डाल देंगे। तो हमने यहाँ पे दही को अच्छे से फेंट लिया और दही जो है ताज़ी ही रहनी चाहिए। तो दही के साथ साथ हम इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे दो से तीन बड़ी चम्मच के करीब। अब इसे फिर से हम अच्छे से चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए और भूनेंगे। इससे क्या होगा, हमारी दही जो है वो भी बहुत अच्छे से भून के तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए हमारी मसाला जो है बिल्कुल अब भून के तैयार हो गई है। अब इसमें हम सेम और आलू जो हमने पहले से ही इसे पका के रखा है उसे डालेंगे और इसे एक बार अच्छे से चलाते हुए इसे हम पका लेंगे तीन मिनट के लिए। तो अब इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हम तीन मिनट के लिए इसे पका लेंगे और इसे ढक के पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए फ्रेंड्स, तीन मिनट के बाद हमारी जो है सेम और आलू और मसाले कितने अच्छे से मिल गए और कितना अच्छा कलर आ गया है। तो अब इसमें हम एक बड़ी चम्मच जो है कसूरी मेथी डाल देंगे और इसके साथ ही यहाँ पे आधा कप हम गुनगुना पानी डाल देंगे। ग्रेवी के लिए हमेशा आप गर्म पानी ही यूज़ कीजिएगा, बहुत ही अच्छी सब्ज़ी की टेस्ट आती है। अब इसे हम एक बार अच्छे से चला लेंगे, ढक देंगे और धीमी आंच पर इसे दो मिनट पकाएँगे। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, दो मिनट के बाद हमारी बिहार में बनने वाली सेम आलू की जो सब्ज़ी है ना, वो बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार बनती है। ये थोड़ी तीखी बनाई जाती है, तो आप चाहें तो यहाँ पे हरी मिर्ची भी साबुत काट के आप डाल सकते हैं।
इस तरह से अगर आप सब्ज़ी बनाएंगे तो जो बच्चे या जो भी नहीं खाते हैं ना, वो भी आपसे मांग मांग के खाएंगे। और ये चावल, पराठे, पूरी, चपाती सबके साथ बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ सपोर्ट कर दीजिएगा। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you.